नवस्कार मेरे प्यारे मित्रो मैं पंडित राजगुरु सर्मा आप सभी का हमारे सब्द ग्यान यूटूब चैनल में स्वागत है मित्रो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि बारे राशियों में से ऐसी कौन से तीन राशिया होती है जो बहुत ज़्यादा गरम होती है जो बहुत ज़्यादा क्रोधित होती है जो बहुत ज़्यादा एहिंकार भरी होती है जो बहुत ज़्यादा कड़ भी होती है जो किसी अंजाम की परवा नहीं करती है जो खुद अपने कंधे पर बंदूख चलाती है जो किसी की साजता की मोताज नहीं होती है जो किसी भी संकट से नहीं डरती है जो जीवन में अपने दम पर आगे बढ़ती है जो अपने उपर हमेशा भरोसा रखती है ऐसी बारे राशियों में से तीन राशी कौन सी है वो आज मैं आपको बताने वाला हूँ लेकिन मेरे प्यारे साथियों यदि आपने भी तक हमारे सब्ध ग्यान यूटूब चैनल को सब्सक्राइम नहीं किया है तो कर लिजे ताकि आपको हमारी आने वाली हर ग्यान वर्द कोडियो वीडियो समय समय पर देखने के लिए मिखते रहे साथियों बारे राशियों होती हैं और बारे राशियों को चार भागों में बाटा गया है तीन राशियां अगनी तत्व के होती है तीन राशियां वायू तत्व के होती है तीन राशियां जल तत्व के होती है और तीन राशियां प्रच भी तत्व के होती है इसलिए तीन तीन राशियों को चार भागों में बाटा गया है और जिस जिस तत्व के राशियां होती है उ तो सबसे ज़्यादा जिद्धी, क्रोधी, अडियल, संगर, सीर, मेंती, इमानदार, अपने दम, खम पर जीवन में आगे बढ़ने वाली होती है, जो किसी की सायता की मोताज नहीं होती है, वो तीन राशिया हैं, मेस, सहिंग और धनू, मेस, सहिंग और धनू, ये तीन राश कुड़ते रहते हैं, जहर को पाले रहते हैं, ये जो बोलते हैं, मुँपर बोलते हैं, चाए किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे, ये किसी की सायता की मोताज नहीं रहती हैं, क्योंकि ये तेन राशियां जो होती है, अगनी तत्की राशी होने के कारण, इनका इसलिए तीन रासी बहुत ज़्यादा क्रोधित होती है, जिद्धी होती है, अडियल होती है, एहें कारी होती है किसी की सायता की मोताज नहीं होती है लेकिन कभी कभी इस कारण से इन गुण और अवुगुणों के कारण से ये जीवर में बहुत ज़्यादा दुख संकटों का सामना भी करती है मित्रो, मैं इन तीन राशियों को यही सला दूँगा कि ये जितना भी हो सके अपने क्रोध पर काबू रखे और मंगलवार के दिन लाल वस्तुओं का दान करें और बिना सोचे समझे किसी भी कड़वी इवानी का प्रियोग ना करें बहुत जल्दी से कड़वे सब्द बोलकर एहिंकार में आकर अपने रिस्तों को खराब ना करें क्योंकि आप जीवन में कई बार ऐसा कर जाते हो फिर बाद में पस्ताते रहते हो आप विवार चरतर के अच्छे हो दयावान भी हो सभी के काम आने वाले व्यक्ति भी हो लेकिन जो तुमारा अगनी जैसा जो स्वेभाव है निये बहुत ज़्यादा क्रोध आता है कोई भी फैसला बहुत जल्दी तुरंत कर देते हो किसी की परवा नहीं करते हो इस कारण से आपको जीवन में कई बार परेशानियों का, संकटों का दुखों का सामना करना पड़ता है जिस से आपको बाने पसताबा होता है तो आप ऐसा ना करें जैसे हमने आपको चुपाए बताए हैं इनको करिये तो कौरोध पर सहीं बना कर रखे मंगलवार को लालोबस्तु का दान करें बिना सोचे समझे किसी भी सब्द का प्रियोग ना करें यदि आप इन तेन बातों पर ध्यान रखेंगे तो आप बहुत हद तक आप अपने जीवन को सुदार सकते हैं अपने संबंदों को सुदार सकते हैं तो मित्रों मेरे प्यारे साथ योदि आपको हमारे दिवी जानकारी अच्छे लगी हो पसंद आई हो तो ज्यादा से ज्यादा लाइक एड़ से करना और कॉमेंट बोक्स में जरू बताना यदि बारे राशियों में से कोई भी राशी का जातक जाती का है अपनी आनित बनाए रखें सभी जानकारियों के लिए और हर समस्या के समधान के लिए आप हमसे संपर कर सकते हैं मित्रों अब यहीं पर हम अपनी वानी को देते हैं विराम और आप सभी को करते हैं नमस्कार फिर में रहेंगे नई ओडियों के साथ जब तक के लिए आप सभी को जय हिन, जय भारत